श्रीमद् देवी भागवत महापुराण सप्तम स्कंद तैंतीसवां अध्याय। भगवती का अपनी सर्वव्यापकता बताते हुए विराट रूप प्रकट करना, भयभीत देवताओं की स्तुति से प्रसन्न भगवती का पुनः सौम्य रूप धारण करना। देवी बोली, हे हिमालय, यह संपूर्ण चराचर जगत मेरी माया शक्ति से ही उत्पन्न हुआ है। परमार्थ दृष्टि से विचार करने पर वह माया भी मुझसे पृथक नहीं है। व्यवहार दृष्टि से वही विद्या, वह विद्या ही माया इस नाम से प्रसिद्ध है। तत्व दृष्टि से भेद संबंध नहीं है, दोनों एक ही तत्व है। हे गिरे, मैं संपूर्ण जगत का सृजन कर माया और कर्म आदि के साथ प्राणों को आगे करके उस जगत के भीतर प्रवेश करती हूँ प्रवेश करती हूँ। अन्यथा संसार की सभी क्रिया भीतर प्रवेश करती हूँ। अन्यथा संसार के सभी क्रियाकलाप कैसे हो पाते? इसी कारण से मैं ऐसा करती हूँ। माया के भेदानुसार मेरे विभिन्न कार्य होते हैं। जिस प्रकार आकाश एक होते हुए भी घटाकाश घटाकाश आदि अनेक नामों से व्यवहृत है, उसी प्रकार मैं एक होते होती हुई भी उपाधि भेद से भिन्न हूँ। जिस प्रकार उत्तम और निकृष्ट सभी वस्तुओं को सदा प्रकाशित करता हुआ सूर्य कभी भी दूषित नहीं होता, उसी प्रकार मैं कभी उपाधियों के दोष से लिप्त नहीं होती। कुछ अज्ञानी मुझे बुद्धि इत्यादि कर्तृत्व का आरोप कर मुझे आत्मा तथा कर्म की संज्ञा देते हैं, किंतु विज्ञजन ऐसा नहीं करते। जिस प्रकार घट रूप उपाधि के द्वारा महाकाश घटाकाश से भेद कल्पित होता है, उसी प्रकार ईश्वर तथा जीव में वास्तविक भेद न होने पर भी अज्ञान रूप उपाधि के द्वारा ही जीवन जीवन का ईश्वर से भेद माया के द्वारा कल्पित है। जैसे माया के प्रभाव से ही जीव अनेक प्रतीत होते हैं, जो वास्तव में अनेक नहीं हैं, वैसे ही माया के प्रभाव से ईश्वर की भी विविधता का भान हो, होता है, न कि अपने स्वभाववश। विभिन्न जीवों के देह तथा इंद्रियों के समूह में जैसे जैसे भेद की प्रीति प्रतीति अविद्या के कारण वास्तविकता नहीं वास्तविक नहीं है, उसी प्रकार जीवों में भेद अविद्या के कारण है। इस इस इसमें दूसरे को हेतु नहीं बताया गया है। हे धराधर, गुणों सत्व रज तथा तम में में गुण गुणों के कार्य रूप वासना के भेद से जो भिन्नता की प्रति प्रतीति कराने वाली है, वही कराने वाली है वही माया एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ में भेद का हेतु है, कोई अन्य कभी नहीं। हे धरणीधर, यह समग्र जगत मुझमें ओत प्रोत है। मैं ईश्वर हूँ, मैं सूत्रात्मा हूँ तथा मैं ही विराट आत्मा हूँ। मैं ही ब्रह्म विष्णु तथा रुद्र हूँ, गौरी ब्राह्मी और वैष्णवी में नहीं हूँ। मैं ही सूर्य, मैं ही चंद्रमा और हूँ और तारे भी मैं ही हूँ। पशु पक्षी आदि भी मेरे ही स्वरूप हैं। चांडाल, तस्कर, व्याध, क्रूर कर्म करने वाला, सत्कर्म करने वाला तथा महान पुरुष, ये सब मैं ही हूँ। स्त्री पुरुष तथा नपुंसक के रूप में मैं ही हूँ।
इसमें कोई संशय नहीं है। जो कुछ भी वस्तु जहाँ कहीं भी देखने या सुनने में आती है, वह चाहे भीतर अथवा बाहर कहीं भी विद्यमान हो, उन सबको व्याप्त कर उन उनमें सर्वदा मैं ही स्थित रहती हूँ। चराचर का चराचर कोई भी वस्तु मुझ मुझसे रहित नहीं है। यदि मुझसे शून्य कोई वस्तु मान ली जाए तो वह वंध्य वंध्यापुत्र के समान असंभव ही है। जिस प्रकार एक रस्सी भ्रमवश सर्प अथवा माला के रूप में प्रतीत होती है, उसी प्रकार मैं ही ब्रह्मा, विष्णु, महेश आदि रूप से प्रतीत होती हूँ, इसमें कोई संशय नहीं है। अधिष्ठान की सत्ता के अतिरिक्त कल्पित वस्तु की सत्ता नहीं होती, उस उसकी प्रतीति अधिष्ठान की सत्ता के कारण होती है। अतः मेरी सत्ता से ही वह जगत सत्तावान है, इसके इसके अतिरिक्त दूसरी बात नहीं हो सकती। हिमालय ने कहा, हे देवेश्वरी, हे देवी, यदि मुझ पर आपकी कृपा हो तो आपने अपने इस सम, समष्टयात्मक विराट रूप का जैसा वर्णन किया है, आप आपके उसी रूप को मैं देखना चाहता हूँ। व्यास जी बोले, उस उन हिमालय की यह बात सुनकर विष्णु सहित सभी देवता प्रसन्न चित्त हो गए और उनकी बात अनु बात का अनुमोदन करते हुए आनंदित हो गए। तदनंतर देवताओं की इच्छा जानकर भक्तों की कामना पूर्ण करने वाली तथा भक्तों के लिए कामधेनुतुल्य भगवती शिवा ने अपने अपना रूप दिखा दिया। वे देवता महादेवी के उस परात्पर विराट रूप का दर्शन करने लगे, जिस जिसका मस्तक आकाश है, चंद्रमा और सूर्य जिसके नेत्र हैं, दिशाएँ कान हैं और वेद वाणी है। वायु को वायु को उस उसका आ, आ, उस रूप का प्राण कहा गया है, विश्व ही उसका हृदय कहा गया है और पृथ्वी उसका उस रूप की जंघा कही गई है। पाताल उस रूप की नाभि, ज्योतिष चक्र वक्षस्थल और महर्लोक ग्रीवा है। जनलोक को को उसका मुख कहा गया है। सत्यलोक से नीचे रहने वाले तपोलोक उसका ललाट, इंद्र आदि उन महेश्वरी की बाहु है, इंद्र आदि देवता उन महेश्वरी की बाहु है और शब्द क्षेत्र श्रोत है। नासत्य और दस्त्र दोनों अश्विनी कुमार उनकी नासिका हैं। विद्वान लोग लोगों ने गंध गंध को उनके घ्राणेन्द्रिया कहा है। अग्नि को मुख कहा गया है। दिन और रात उनके पक्ष में बरौनी है। ब्रह्मस्थान भौहों को विस्तार, जल जल लोक जल को भगवती का तालु कहा गया है। रस जिह्वा कही गई है और यम को उनकी दाढ़ें बताया गया है। कलाएँ उस रूप के दांत हैं। माया को उसका हास कहा गया है। सृष्टि उन महेश्वरी का कटाक्षपात है और लज्जा उनका ऊपरी ओष्ठ है। लो लोभ उनका नीचे का ओष्ठ है और अधर्म मार्ग उनका पृष्ठभाग है। जो पृथ्वी लोक में सृष्टा कहे जाते हैं वह प्रजापति ब्रह्मा उस विराट रूप की जननेन्द्रियाँ हैं। वह सम, है। समुद्र उन देवी महेश्वरी की कुक्षी और पर्वत उनके अस्थियाँ हैं। नदियाँ उनकी नाड़ियाँ कही गई हैं और वृक्ष उनके केश बताए गए हैं। कुमार यौवन और बुढ़ा बुढ़ापा ये अवस्थाएँ उनके उत्तम गति है। मेघ उनके सिर के केश हैं। प्रातः और सायं दोनों संध्याएँ उन ऐश्वर्यमयी देवी के दो वस्त्र हैं। हे राजन, चंद्रमा के चंद्रमा को श्री जगदम्बा का मन कहा गया है। विष्णु विष्णु को उनकी विज्ञान शक्ति और रुद्र को उनका अंतःकरण बताया गया है। अश्व आदि जातियाँ उन ऐश्वर्यशालिनी भगवती के कटि प्रदेश में स्थित हैं और अतल से लेकर पाताल तक सभी महान लोक उनके कटि प्रदेश के नीचे के भाग हैं। श्रेष्ठ देवताओं ने हज़ारों प्रकार की ज्वालाओं से युक्त जीभ से बार बार ओठ चाटते हुए दांत कट कटकटाकर खींचने की ध्वनि करते हुए आँखों से अग्नि उगलते हुए अनेक प्रकार के आयुध धारण किए हुए पराक पराक्रमी ब्राह्मण क्षत्रिय ओदन रूप हज़ार मस्तक हज़ार नेत्र और हज़ार चरणों से संपन्न करोड़ों सूर्यों के समान तेज युक्त तथा करोड़ों बिजलियों के समान प्रभा से दीप्ति प्रदीप्त भयंकर महाभीषण तथा हृदय और नेत्रों को नेत्रों के लिए संत्रास सकार सकारक ऐसा विराट रूप का दर्शन किया। जब संत्रासकारक ऐसा विराट रूप का दर्शन किया, जब उन जब उन देवताओं ने इसे देखा तब वे हाहाकार करने लगे। उनके हृदय काँप उठे, उन्हें घोर मूर्छा आ गई और उनकी यह स्मृति भी समाप्त हो गई कि यह भगवती जगदम्बा हैं। उन महा उन महाविभू की चारों दिशाओं में जो वेद विराजमान थे, उन्होंने मूर्छित देवताओं को अत्यंत घोर मूर्छा से चेतना प्रदान की। इसके बाद धैर्य धारण कर वे देव, देवता श्रेष्ठ श्रुति प्राप्त करके प्रेमाश्रुओं से परिपूर्ण नेत्रों तथा रुंधे हुए कंठ से गदगद वाणी में उनकी स्तुति करने लगे। देवता बोले, हे अम्ब, हमारे अपराधों को क्षमा कीजिए और अपने दीन संतानों की रक्षा कीजिए। हे देवेश्वरी, आप अपना क्रोध शांत कर लीजिए, क्योंकि हम लोग यह रूप देखकर भयभीत हो गए हैं। हम मंद बुद्धि देवता यहाँ आपकी कौन सी स्तुति कर सकते हैं? आपका अपना जितना तथा जैसा पराक्रम है उसे आप स्वयं भी नहीं जानती हैं, तो फिर वह बाद में प्रादुर्भूत होने वाले हम देवताओं का देवता के ज्ञान का विषय कैसा हो सकता है? हे भुवनेश्वरी, आपको नमस्कार है। हे प्राण, हे प्रवणात्मिके, आपको नमस्कार है। हे समस्त वेदांतों से प्रमाणित तथा ह्रींकार रूप धारण करने वाली हे भगवती, आपको नमस्कार है, जिससे जिनसे अग्नि उत्पन्न हुआ है, जिनसे सूर्य तथा चंद्र आविर्भूत हुए हैं और जिनसे समस्त औषधियाँ उत्पन्न हुई हैं, और उन सर्वात्मा उन सर्वात्मा को नमस्कार है, जिनके जिनसे सभी देवता, संध्या, साध्यगण, पक्षी, पशु तथा मनुष्य उत्पन्न हुए हैं, उन सर्वात्मा को नमस्कार है, जिनसे प्राण, अपान, व्रीहि, धान एवं यव, तप, श्रद्धा, सत्य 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 ब्रह्मचर्य और विधि का आविर्भाव हुआ है, उन सर्वात्मा को बार बार नमस्कार है, जिनसे सातों प्राण, सात अग्नियाँ, सात समिधाएँ, सात होम तथा सात लोक उत्पन्न हुए हैं, उन सर्वात्मा को नमस्कार है, जिनसे समुद्र, पर्वत तथा सभी सिंधु निकलते हैं उन और जिनसे सभी औषधियाँ तथा रस उद्भुत होते हैं, उन सर्वात्मा को बार बार नमस्कार है, जिनसे यज्ञ, दीक्षा, यूप, दक्षिणाएँ, ऋचाएँ, यजुर्वेद तथा सामवेद के मंत्र उत्पन्न हुए हैं, उन सर्वात्मा को नमस्कार है। हे माते, हे माता, आपको आ, आपको आगे पीछे दोनों पार्श्व भाग, ऊपर नीचे तथा चारों दिशाओं से बार बार नमस्कार है। हे देवेश्वरी, अब इस अलौकिक रूप को छिपा लीजिए और हमें उस परम सुंदर सुंदर रूप का दर्शन कराइए। व्यास जी बोले, देवता देवताओं को भयभीत देखकर कृपा सिंधु जगदम्बा ने उस घोर रूप को छिपाकर और पाश अंकुशवर तथा अभय मुद्रा से युक्त समस्त कोमल अंगों वाले करुणा से परिपूर्ण नेत्रों वाले एवं मंद मंद मुस्कान युक्त मुख मुख कमल वाले मनोहर रूप का दर्शन करा करा दिया। तब भगवती का वह सुंदर रूप देखकर वे देवता भय रहित हो गए और शांतचित्त होकर हर्षयुक्त गदगद वाणी से देवी को प्रणाम करने लगे। इस प्रकार देवी गीता का देवी भागवत महापुराण के सप्तम खंड के तैंतीसवें अध्याय में देवी गीता का जो जो तीसरा चैप्टर या दूसरा कह सकते हैं, वो अध्याय संपूर्ण हुआ। तो जब तो लाइव है 21 मार्च को नवरात्रि से पहले, उसमें आप सब अवश्य आइएगा। एक बहुत इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है। जय माँ काली।